नमस्ते, मेरा नाम डॉक्टर सोनिया है। मैं Karthik Netralaya हॉस्पिटल Bangalore में एक रेटिना स्पेशलिस्ट हूँ और आज हम बात करेंगे रेटिना के बारे में। हर साल 29 सितंबर इंटरनेशनल रेटिना डे करके मनाया जाता है। तो क्या होता है ये रेटिना, सबसे पहले ये जानते हैं। रेटिना हमारे आँख का पीछे का भाग होता है, जिसको हम आँख का पर्दा भी कहते हैं। ये बहुत सारे नर्व फाइबर्स, नसों से बना होता है और ये एक कैमरा में रहने वाले फिल्म के जैसे एक्ट करता है। तो जो भी हम देखते हैं उसकी इमेज ये रेटिना पे बनती है और यहाँ से हमारे ब्रेन को जाती है, जो उस इमेज को प्रोसेस करता है और उसके बाद हम आगे कुछ भी चीज़ देख पाते हैं। तो क्या ऐसे पता चलेगा कि आपको रेटिना की प्रॉब्लम है और आपको रेटिना की जांच की ज़रूरत है? कुछ लोगों को बहुत सारे साइन सिम्टम्स होते हैं, यानी कि आपके कुछ लक्षण होते हैं रेटिना के प्रॉब्लम के। वो लक्षण क्या है? सबसे पहले नज़र का कम हो जाना। नज़र या तो अचानक से भी कम हो सकती है या धीरे-धीरे भी कम हो सकती है। कुछ लोगों को साइड में दिखना कम हो जाता है, कुछ लोग को सेंटर में दिखना कम हो जाता है। कभी-कभी जो सीधे लाइंस होते हैं वो टेढ़े-मेढ़े दिखने लगते हैं। कुछ लोग को फ्लोटर्स दिखते हैं। फ्लोटर्स क्या है? फ्लोटर्स हमारे आँख के सामने दिखने वाले वो छोटे-छोटे धब्बे हैं जो कभी-कभी ऐसे मूव करके आँख के सामने आ जाते हैं। तो ये कभी डॉट्स की तरह जैसे मक्खी मच्छर जैसे शैडो जैसे दिख सकते हैं या फिर बालों के जैसे शैडो दिख सकता है, कभी-कभी मकड़ी के जाले जैसा दिख सकता है, कभी कुछ लोगों को बिजली जैसा चमकता है आँख में। ये सारे लक्षण हमें ये बताते हैं कि आँख में रेटिना में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है और हमें रेटिना की जांच कराने की ज़रूरत है। कुछ लोगों को अगर ये प्रॉब्लम सब ना भी हो तब भी रेटिना की जांच कराने की ज़रूरत पड़ती है और उन्हें रेगुलरली हर साल रेटिना की जांच करानी चाहिए। वो लोग वो हैं जिनको डायबिटीज़ या मधुमेह की बीमारी है या जिनका हाई ब्लड प्रेशर रहता है, जिन लोगों को ज़्यादा माइनस पावर है, जिनके आँख में पहले कभी चोट लग चुकी है, अगर आपके फैमिली में, परिवार में किसी को भी आँख की प्रॉब्लम्स है या फिर आपका पहले आँख का कोई ऑपरेशन या ट्रीटमेंट हो चुका है, तो बिना किसी प्रॉब्लम के भी आपको रेगुलरली आपके रेटिना की जांच करानी होगी। रेटिना की जब आप टेस्ट कराने जाएंगे तो डॉक्टर आपकी आंख में ड्रॉप्स डालेंगे। ड्रॉप्स डाल के वो कुछ मशीनों की सहायता से आपके रेटिना की जांच करेंगे। कभी-कभी कुछ टेस्ट भी किए जाते हैं जिसको हम जैसे कि O C T, O C T macula scan या फिर एंजियोग्राफी टेस्ट या फंडस फोटो टेस्ट, और कुछ लोग को अल्ट्रासाउंड की भी ज़रूरत पड़ सकती है, वो आपके डॉक्टर डिसाइड करेंगे। तो आ, कभी भी आपको ये सारे लक्षण दिखाई दें तो जाके अपने रेटिना की जांच कराइए। अगर आप इन हाई रिस्क लोगों में आते हैं तो आपको रेगुलरली अपने रेटिना की जांच करानी चाहिए। तो हमेशा सावधान रहिए, देखते रहिए और अपनी हेल्थ का, अपनी आंखों का ध्यान रखिए। Take care of yourself, stay safe. Thank you.